ओम साई राम, जय साई राम। बाबा के चैनल पे आप सबका फिर से स्वागत है। तो आज का जो अनुभव हमसे शेयर किया है वो है वैभव, जो कि है हरियाणा से। तो वैभव बताते हैं कि उनकी जो सिस्टर है वो किसी हॉस्पिटल में वर्किंग है, वहाँ पे नर्स है। तो ये चार साल पहले की बात है। एक दिन वो उनको छोड़ने के लिए हॉस्पिटल तक जाते हैं स्कूटी पे, और वो बोल रहे थे कि हॉस्पिटल के साथ में 400 मीटर की दूरी पे sai baba का एक टेंपल भी है। तो जैसे ही वो अपनी सिस्टर को ड्रॉप करते हैं तो वहाँ पे एक बच्चा आकर के उनसे लिफ्ट माँगता है कि मुझे sai baba के मंदिर तक जाना है, कि क्या आप मुझे लिफ्ट दोगे? तो वो उसको अपनी स्कूटी पे बिठा देते हैं, तो वो मंदिर की तरफ चल पड़ते हैं। जैसे ही दोनों मंदिर के पास पहुँचते हैं, गेट के पास में, और वो स्कूटी को रोक के उसको ड्रॉप करने की कोशिश करते हैं, तो क्या देखते हैं कि पीछे की जो सीट है वो खाली है, मतलब वो लड़का गायब है। तो वैभव जी ऑलरेडी बाबा के बहुत डिवोटी हैं, बहुत बाबा से प्यार करते हैं, मतलब बहुत एक होते हैं ना, अंदर तक घुसे हुए हैं बाबा की भक्ति में। तो वो हॉस्पिटल से कौन बैठा बच्चा और आकर के बाबा के मंदिर पर उतरना था और बिना ब-, स्कूटी के रुके हुए वो बच्चा गायब हो गया। वो थोड़ी देर तो असमंजस में पड़ गई कि ये क्या हो गया। तो जैसे ही वो मंदिर के बाहर उनको रियलाइज हुआ, अरे मैं तो मंदिर ही आया था और वो लड़का हो ना हो वो बाबा ही थे। हॉस्पिटल से मुझे उन्होंने मंदिर तक बुलाना था, शायद उनको दर्शन के लिए इशारा दे रहे थे, इसीलिए वो वहां तक आए और बिना स्कूटी को रोके, रोकने से पहले ही वो अपनी सीट से गायब हो चुके थे। जैसे ही उन्होंने पीछे मुड़ के देखा तो वो थे नहीं सीट पर। तो उसका यही इशारा होता है कि अगर साथ में देखिए हम कहीं जाते हैं ना, तो बाबा का मंदिर पड़ता है तो हमें हमेशा जाना चाहिए। थोड़े थोड़े उसके लिए हमें जल्दी लगी रहती है, हम दर्शन के लिए नहीं जाते। तो कई बार बाबा को भी मन होता है अपने भक्त से मिलने का, तो वो किसी न किसी तरीके से वो बुला ही लेते हैं। तो वैभव को उन्होंने मंदिर बुलाना था, इसीलिए वो उनकी स्कूटी पे बैठे और बिना स्कूटी के रुके अपने आप ही गायब भी हो गए। जैसे ही मंदिर पे ड्रॉप करना था उनको, तो वो ड्रॉप करने से पहले पीछे सीट पे थे नहीं। तो ये होती है बाबा की लीला। आप सबका भी अगर कोई experience हो तो डिस्क्रिप्शन पे मैं, अ, अपना ईमेल आईडी और अपना instagram आईडी पिन कर रही हूँ, आप मुझे वहाँ पे मैसेज कीजिएगा। ओम साई राम, जय साई राम।